Hello children, good morning. How are you? I hope you are fine. एक बार फिर से हिंदी कक्षा में आप सबका स्वागत है। आगे के वीडियो में हमने पेज नंबर सेवेंटी वन तक chapter number nine doctor APJ Abdul Kalam का जो चैप्टर है वह पढ़ा था। आज हम आगे पढ़ेंगे पेज नंबर सेवेंटी टू पर। सपने वे नहीं होते जो आप नींद में देखते हैं, सपने तो वे होते हैं जो आपको नींद ही नहीं आने देते। क्या कहते हैं कि सपने वे नहीं होते, आप जो सपने देखते हैं वो वे नहीं होते जो आपको नींद में देखते हैं। आप क्या करते हैं, नींद में सपने देखते हैं, सपने वे नहीं होते हैं। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ऐसा कहते, सपने तो वो होते हैं जो आपको नींद ही नहीं आने देते हैं, आपको नींद ही नहीं आने देते हैं। आप लगातार उनके बारे में ही सोचते रहते हैं, उनके बारे में ही आपको सोचना है, आपको नींद ही सपने आने नहीं देते हैं। वह सपने होते हैं, सपने वह नहीं होते हैं जो आप नींद में देखते हैं, ऐसा डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम कहते हैं। समय के साथ मेरी जिम्मेदारियां भी बढ़ी। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम है, वह कहते हैं कि समय के साथ साथ मेरी जो जिम्मेदारियां थी वह भी अब बढ़ती है। पहले भारतीय रक्षा मंत्रालय में मुझे वैज्ञानिक सलाहकार बनाया गया। वह कहते हैं कि पहले भारतीय रक्षा मंत्रालय था, उस उन्होंने क्या किया, मुझे वैज्ञानिक सलाहकार यानी कि सलाह सूचन देने के लिए बनाया गया। फिर वर्ष 2002 में मैं देश के ग्यारहवें राष्ट्रपति के रूप में चुने जाने का मुझे सौभाग्य प्राप्त हुआ। उसके बाद क्या हुआ, 2002 में मैं देश के कितने ग्यारहवें राष्ट्रपति के रूप में चुने जाने का मुझे सौभाग्य प्राप्त हुआ। मैं राजनीति से अधिक देर तक बंध कर नहीं रह सकता था, यानी कि मैं राजनीति यानी कि उनमें ज़्यादा देर तक बंध कर नहीं रह सकता, मैं उनमें ही नहीं रहना चाहता था, मैं कुछ और भी करना चाहता था। अतः यानी कि इसलिए वर्ष 2007 में अपने कार्यकाल के समाप्त होते ही मैंने दोबारा राष्ट्रपति न बनने का निर्णय लिया। उन्होंने क्या किया कि 2007 में मेरा कार्यकाल यानी कि राष्ट्रपति पद का जो टाइम था वह ख़त्म हो गया था, इसलिए उसके बाद समाप्त होने के बाद मैंने दोबारा राष्ट्रपति बनने का निर्णय नहीं लिया कि मैं दूसरी बार भी राष्ट्रपति बनूँगा, क्योंकि उसको और भी कुछ करना था अपने देश के लिए। मैंने सदैव भारत को विश्व में अग्रणी बनने का स्वप्न देखा था। वह कहते थे, मैंने सदैव यानी कि हमेशा भारत को विश्व में, पूरे विश्व में अग्रणी यानी कि सबसे आगे, पहले प्रथम स्थान पर बनने का स्वप्न था, वो मैंने देखा था और इसके लिए मैं सदैव दृढ़ दृढ़ प्रतिज्ञ भी रहा, यानी कि मैं सदैव हमेशा दृढ़ यानी कि निश्चित था कि मैं मेरे देश को, भारत देश को आगे लाऊँगा, इसलिए मैं हमेशा उसके लिए प्रयत्न भी करता रहता था। वह कौन कहते हैं? डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम कहते हैं। आपको पता होना चाहिए कि आत्मसम्मान हमेशा आत्मनिर्भरता के साथ जुड़ा होता है। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम है, वह कहते हैं कि आपको पता होना चाहिए, हमें पता होना चाहिए कि आत्मसम्मान यानी कि हमारा खुद का जो सम्मान है वह आत्मनिर्भरता के साथ जुड़ा होता है। अगर आप खुद का सम्मान करोगे तो ही आप दूसरे हैं वह लोग भी आपका सम्मान करेंगे। अगर आप खुद का ही सम्मान नहीं करोगे, खुद की ही रिस्पेक्ट नहीं करोगे, तो दूसरे लोग भी आपकी रिस्पेक्ट कभी नहीं करेंगे। इसलिए सबसे पहले आपको क्या करना चाहिए? खुद का सम्मान करना चाहिए, रिस्पेक्ट करनी चाहिए। ओके बच्चों, मैं भारत को हमेशा आत्मनिर्भर देखने का इच्छुक रहा हूँ। वह कहते हैं कि मैं भारत को हमेशा आत्मनिर्भर, वह खुद के लिए खुद का काम खुद करे, इसलिए मैंने ऐसा सपना देखा है, इच्छुक हूँ। आज हम शक्ति संपन्न हैं। आज हम यानी कि भारत के जो लोग हैं वह शक्ति संपन्न है, तो लोग हमें गिदड़ भभकिया यानी कि झूठ मूठ का डरा नहीं सकते हैं, देकर डरा नहीं सकते हैं। आज हम पूरी तरह से शक्तिवान हैं, लोग हमें झूठ मूठ से डरा नहीं सकते हैं। हमारी ठोस उपलब्धियाँ ही हमारी पहचान है। हमारी ठोस उपलब्धियाँ यानी कि हमने जो अचीव प्राप्त किया है, अचीवमेंट प्राप्त किया है, वही हमारी पहचान है।
इसलिए जो हमें चाहिए उसके लिए प्रतीक्षा मत करो। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम क्या कहते हैं कि हमें जो चाहिए, आपको जो भी चाहिए उसके लिए प्रतीक्षा मत करो, यानी कि वेट मत करो, राह मत देखो, संघर्ष करो, मेहनत करो, क्योंकि प्रतीक्षा करने वाले को तो उतना ही हिस्सा मिलता है। जो राह देखता है उनको इतना ही हिस्सा मिलता है जितना हिस्सा संघर्ष करने वाले छोड़ देते हैं। संघर्ष यानी कि मेहनत करने वाले छोड़ देते हैं। अगर आप पढ़ाई करने में कमज़ोर हो, अगर आप पढ़ाई करने में कमज़ोर हो, आपका मन नहीं लगता है पढ़ाई करने में, तो आप क्या करोगे? अथवा कमज़ोर हो अथवा लोग ऐसा समझते हैं हो तो भी हार न मानो। अगर आप पढ़ाई करने में कमज़ोर हो अथवा तो आपको लोग ऐसा समझते हैं कि आप पहले से ही पढ़ाई में कमज़ोर हो, तो भी आप हार मत मानो, नहीं मैं करूँगा, कुछ करके दिखाऊँगा, ऐसा सोचो। हर तरह से प्रयास करो, हर तरफ से क्या करो, प्रयास करो, मेहनत करो, संघर्ष करो। यह भी संभव है कि किसी अन्य क्षेत्र में लगने योग्य बेहतरीन दिमाग तुम्हारे पास हो। यह भी संभव है, यानी कि यह भी हो सकता है कि आप पढ़ाई के अलावा कोई अन्य क्षेत्र में आपको जो विषय में रुचि हो, रस हो, उसमें भी आप बेहतरीन दिमाग कर सकते हो, उसमें भी आप कुछ कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि आप पढ़ाई में ही सिर्फ अपना कर सकते हो कुछ, कोई और विषय है उसमें भी आप कुछ कर सकते हो। एक अच्छी किताब सौ अच्छे दोस्तों के बराबर होती है। एक अच्छी किताब होती है, बुक होती है, वह सौ दोस्तों के बराबर होती है। आपको कोई और क्षेत्र में रस है तो उसमें भी आप कुछ कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि पढ़ाई में ही सिर्फ आपका मन लगता है तो आप उसमें ही कुछ करोगे, नहीं, आपको ड्राइंग है, कोई और भी विषय है, उसमें भी आप बेस्ट दे सकते हो। ओके, अब पेज नंबर सेवेंटी थ्री पर आप यहाँ पर डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम का एक चित्र दिया गया है, वह देख ही सकते हो। देख रहे हो ना बच्चों? मैं भी आपके लिए अपनी अगली पीढ़ियों के लिए ऐसी किताबें लिखना चाहता था। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम कहते हैं, मैं भी अपनी अगली पीढ़ियों के लिए, अगले आने वाले जो बच्चे होते हैं उनके लिए किताबें लिखना चाहता था, बुक लिखना चाहता था, जो हमेशा के लिए प्रेरणादायक बन सके, प्रेरणा रूप बन सके, मैं भी उसकी तरह बन सकूँ, ऐसा हम कहेंगे। तो उनके लिए मैं लिखना चाहता था बुक। मैंने इसके लिए प्रयास भी किया, यानी कि प्रयत्न भी किया है।
और अनेक पुस्तकें लिखी, और अनेक यानी कि बहुत सारी पुस्तकें लिखी है। किसने? डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने बहुत सारी पुस्तकें लिखी। उसके यहाँ पर नाम दिए गए हैं। हम देखेंगे India twenty twenty a vision for the new millennium, my journey, United Minds, यह उनकी बुक से उनके नाम। Unleashing the power within India, wings of fire आदि, यानी कि और बहुत सारी पुस्तकें हैं वह डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने लिखी है, पर यहाँ पर उनके कुछ ही नाम यहाँ पर दिए गए हैं। अपने देश भारत में मुझे बहुत मान सम्मान मिला है। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम है, वह कहते हैं कि अपने देश भारत है, उन्होंने मुझे बहुत मान सम्मान दिया है, मिला है। मुझे भारत रत्न, आप कोई भी अच्छा काम करते हो तो उनके लिए आपको सम्मान दिया जाता है, अवार्ड दिया जाता है। तो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम थे, वह एक वैज्ञानिक थे, मिसाइल मैन थे। तो उन्होंने भी क्या हुआ, उनको बहुत सारे अवार्ड दिए गए हैं। जैसे यहाँ पर दिया गया है, मुझे भारत रत्न, पद्म विभूषण, पद्म भूषण जैसे कई सम्मान प्रदान किए गए हैं। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को बहुत सारे सम्मान प्राप्त किए गए हैं। अनेके विश्व अनेकों विश्वविद्यालयों ने मुझे डॉक्टरेट की मानद उपाधि दे दी। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम क्या कहते हैं कि अनेक विश्वविद्यालय थी, उन्होंने मुझे डॉक्टरेट की मानद उपाधि दी है। अगर आप पीएचडी करते हो तो उसके आगे आपके नाम के आगे क्या डॉक्टर की उपाधि लगती है। पर डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को अनेक विश्वविद्यालय थे, उन्होंने क्या किया, डॉक्टरेट की मानद उपाधि दी है, यानी कि सम्मान दिया है। बच्चों, संगीत में मुझे विशेष रुचि थी। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम है, वह कहते हैं कि बच्चों मुझे संगीत में भी विशेष यानी कि बहुत रुचि थी, यानी कि शौक था। मुझे कर्नाटक भक्ति संगीत सुनना बहुत अच्छा लगता था। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम कहते हैं कि मुझे कर्नाटक का जो भक्ति संगीत है वह सुनना बहुत अच्छा लगता था। कभी कभी चेन्नई वाद्य बजाता हूँ। वह कहते हैं कि कभी कभी मैं चेन्नई का वाद्य है, यानी कि जो साधन है, वह भी बजाता हूँ। बचपन से ही अपने देश की मिली जुली संस्कृति से मुझे बहुत प्रेम रहा है। हमारे देश की जो अलग अलग संस्कृति है, उनसे मुझे बहुत प्रेम रहा है। वह क्या कहते हैं? कौन कहते हैं? डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम कहते हैं कि मुझे अपने देश की संस्कृति से भी बहुत प्रेम था। मुझे संगीत सुनना भी अच्छा लगता था और कर्नाटक का भक्ति संगीत है, वह भी मुझे सुनना अच्छा लगता था। मैंने गीता का अध्ययन मनन पूरे मनोयोग से किया है। गीता, यह क्या है? गीता हमारा धार्मिक ग्रंथ है, सबसे पवित्र ग्रंथ है। भगवत गीता का जो ग्रंथ है, वह मैंने मनोयोग यानी कि पूरे मन लगाकर उनका अध्ययन किया है, उनको मैंने पढ़ा है। देखिए, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम है, उन्होंने गीता का भी अध्ययन अच्छी तरह से किया है। बच्चों से अपने विचारों का आदान प्रदान यानी कि कहना और सुनना मुझे सदैव भाता रहा है, यानी कि अच्छा लगता है कि बच्चों को मैं अपने विचार कहूँ और वो मेरे विचार सुने, मैं उनके विचार सुनूं, ऐसा मुझे अच्छा लगता है, हमेशा अच्छा लगता है। मैं सभी भारतीयों से यही कहना चाहता हूँ कि आत्मविश्वास, आप खुद पर विश्वास रखो और कर्मठता यानी कि कर्म करो हमारी असफलता को जड़ से मिटाने के लिए परम आवश्यक औषधियाँ है। जय हिंद। यह कहते हैं कि आत्मविश्वास रखो, कर्म करो तो ही आप असफलता है उसको झट से यानी कि मूड से क्या करोगे, मिटा सकोगे। वही आपकी परम आवश्यक औषधि यानी कि बहुत ज़रूरी औषधि यानी कि दवा है। आपको अगर सफलता चाहिए तो आप क्या करोगे, एक तो आत्मविश्वास रखोगे, कर्म करोगे तो ही आपकी जो असफलता है वह दूर हो जाएगी। जय हिंद यानी कि जय हिंद, भारत देश की जय हो। यहाँ पर एपीजे अब्दुल कलाम ऐसा कहते हैं। पेज नंबर सेवेंटी फोर पर एक सूर्यास्त यानी कि डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जो मिसाइल मैन थे हमारे देश के, उनका देहांत हो जाता है, उनका सूर्यास्त यानी कि वह मृत्यु हो जाते हैं। देखिए ट्वेंटी सेवन जुलाई 2015 में शिलांग में डॉक्टर अब्दुल कलाम का निधन, यानी कि मृत्यु हो गई। कहाँ? शिलांग में डॉक्टर अब्दुल कलाम की मृत्यु हो गई। उस समय वह भारतीय प्रबंधन संस्थान शिलांग में एक व्याख्यान यानी कि भाषण दे रहे थे। उस समय वह क्या कर रहे थे? भारतीय प्रबंधन संस्थान थी, उनमें शिला कहाँ तो कि शिलांग में व्याख्यान यानी कि भाषण दे रहे थे। इस कर्मयोगी की मृत्यु भी काम करते हुए ही हुई। कर्मयोगी थे, सतत काम ही करते रहते थे, उनकी मृत्यु भी काम करते करते ही हो गई। क्यों? क्योंकि वह भाषण दे रहे थे, काम ही वह करते थे ना, तब भी वह काम ही करते थे, भाषण देने का काम करते थे, इसलिए उसकी मृत्यु भी काम करते करते ही हो गई। वे लगभग 84 वर्ष की थे। कितने वर्ष के थे? वे लगभग 84 वर्ष के थे तब उनकी निधन हो गई। कहाँ? शिलांग में। इस तरह इस महान मिसाइल मैन और लोकप्रिय राष्ट्रपति की जीवन कथा समाप्त हो गई। इस तरह इस महान मिसाइल मैन और लोकप्रिय राष्ट्रपति थे, उनका जो जीवन था वह भी खत्म हो गया। जीवन जी की जो कथा थी वह भी समाप्त हो गया, यानी कि उनकी मृत्यु हो गई। I hope आपको यह चैप्टर है वह अच्छे से समझ में आ गया होगा। Okay children, thank you.